आप लोग यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर कमेंट करेंगे। किस उर्दू शायर ने लिखा है कि दिले नादान तुझे हुआ क्या है? बिल्कुल ऑप्शन है, आंसर है यहाँ पे दोस्तों मिर्जा गालिब ने लिखा है ए दिले नादान तुझको हुआ क्या है, तुझे हुआ क्या है। मिर्जा गालिब जो है दोस्तों बहादुर शाह द्वितीय के समधी भी थे, ठीक है, समधी थे उनके। और मिर्जा गालिब जो थे वो मुगल काल के अंत के प्रसिद्ध उर्दू शायर हुआ करते थे दोस्तों। तो ये ध्यान रखेंगे, आंसर हम भी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 2 पे। निम्नलिखित नृत्यों में से किसमें से एक एकल नृत्य होता है? जी हाँ दोस्तों, एकल नृत्य की अगर जब भी चर्चा करें तो मोहिनी अट्टम का नाम याद रखिएगा, और ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। क्या? मोहिनी अट्टम, सी आंसर हो जाएगा। लेकिन कुछ फेमस नृत्य हैं जो कि आंध्र प्रदेश के कुचिपुड़ी है, और भरतनाट्यम जो है, और कोमी जो है, कोल्टम जो है, कावड़ी, ये सारे तमिलनाडु के हैं, तो थोड़ा ध्यान रखेंगे यहाँ पे। वैसे आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। सवाल नंबर 3 पे चलते हैं। यदुवेंदु स्टेडियम किस शहर में है? तीसरे का आंसर करेंगे दोस्तों, यदुवेंदु जो स्टेडियम है वो पटियाला में है। B is the right answer. आपको बता दें कि एक चावल का अनुसंधान, ये कटक से अगर सवाल यहाँ बने तो चावल के अनुसंधान के लिए फेमस है, ठीक है। और जयपुर को आपको पता है गुलाबी शहर कहा जाता है, बहुत ज़्यादा फेमस है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 4 पे। केंद्रीय मंत्रिपरिषद का कार्य नहीं है, नहीं बोल दिया जाए जब भी आपको सवाल में, तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान देंगे, आंसर करेंगे लोकमत तैयार करना, जो कि इसका कार्य नहीं होता है। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद का कार्य जो है वो लोकमत तैयार करना नहीं होता है। मंत्रिपरिषद का जो सामूहिक रूप से अगर देखा जाए तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, और मंत्रिपरिषद का सदस्य जो होता है बनने के लिए वैधानिक दृष्टि से व्यक्ति को संसद के किसी भी सदन का सदस्य होना अनिवार्य है, और एटलीस्ट 6 महीने का तो अंदर संसद बना रहना उनका अनिवार्य है यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 5 पे। कुछ तथ्य जो मैं आपको बताता हूँ उन तथ्यों पे ध्यान जरूर देंगे आप लोग। सरकार ने बाढ़ प्रभावित निम्न में से किस पूर्वोत्तर राज्य के लिए 1 अरब करोड़ की अधिक सहायता मंजूरी दे दी है? बिल्कुल त्रिपुरा राज्य को दिया गया है दोस्तों। आंसर हम क्या कर लेंगे, डी कर लेंगे दोस्तों। जी हाँ, आपको बताना होगा यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्या बताना होगा, तो त्रिपुरा की राजधानी का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, ये कमेंट करें। सवाल नंबर 6 पे चलते हैं। अमृतसर का स्वर्ण मंदिर किसने बनवाया? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है और हो सकता है कि एक्सपेक्टेड है तो पूछा भी जा सकता है। बिल्कुल आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ अर्जुन देव, गुरु अर्जुन देव थे। आंसर ए कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, अच्छा, अमृतसर का जो शहर है, है ना, वो स्थापना किसने कराया था? तो अगर अमृतसर शहर की बात करें तो गुरु रामदास का नाम याद रखेंगे आप लोग। ये सरदारों के, सिखों के प्रमुख गुरु थे ये, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 7 पे चलते हैं। इजराइल देश की स्थापना कब हुई? इजराइल देश की स्थापना हुई थी दोस्तों 14 मई। जी हाँ, अब तो डेट आपको पता हो गया, 1948 को। सवाल नंबर यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ ए हो जाएगा। सवाल नंबर 8 पे चलते हैं। वर्षा ऋतु में वायुमंडल के सर्वाधिक आर्द्रता कब विद्यमान रहती है? क्या कर लेंगे दोस्तों? It's a माध्यान्ह के शहर। जी हाँ दोस्तों, मध्याह्न के समय, ठीक है। आंसर क्या कर लेंगे? वर्षा ऋतु में वायुमंडल के सर्वाधिक आर्द्रता मध्यम के समय विद्यमान रहती है। A is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 9 पे। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय एसआई कब से लागू किए गए थे? एग्जैक्टली आंसर कीजिएगा दोस्तों 1971 से किए गए हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। एसआई पद्धति का मूल मात्रक संख्या 7 है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 10 पे दोस्तों। अगर एक कमरे में एक चालू रेफ्रिजरेटर के दरवाजे खुले छोड़ दिए जाएं तो? बिल्कुल आंसर करेंगे कमरा धीरे धीरे गर्म हो जाएगा। जी हाँ, आंसर हम डी कर लेंगे, नोट कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 11 पे। किसे लोक लेखा समिति, आंसर करेंगे दोस्तों, किसे लोक लेखा समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? बिल्कुल Adhir Ranjan Chowdhury is the right answer. Note कर सकते हैं, वे कांग्रेस पार्टी के लोकसभा के सांसद भी रह चुके हैं। और आपको बता दें कि अधीर रंजन चौधरी जो हैं वो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं। आंसर ए कर लेंगे दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं 12 की तरफ। किस देश को 3 से 8 सितंबर को कुरुक्षेत्र में होने वाले गीता जयंती महोत्सव के लिए भागीदार देश के रूप में आमंत्रित किया गया है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों Nepal is the right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, गीता जयंती महोत्सव के लिए आमंत्रण किया गया है कुरुक्षेत्र में नेपाल को। नेपाल की राजधानी काठमांडू होती है, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 13 पे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा जल जीवन हरियाली अभियान का शुभारंभ कब किया गया? बिल्कुल आंसर ध्यान रखेंगे, it's a D 9th of August 2019। Bihar के मुख्यमंत्री द्वारा जल जीवन हरियाली अभियान का शुभारंभ किया गया। D is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 14 की तरफ। यदि दो देशों में युद्ध छिड़ जाता है तो युद्ध बंद करने के समक्ष संस्था कौन सी है?
यदि दो देशों में युद्ध छिड़ जाता है तो युद्ध बंद करने का सुरक्षा परिषद या सक्षम संस्था होती है। कौन दोस्तों? सुरक्षा परिषद। B is the right answer. अच्छा, सुरक्षा परिषद जो है इसके बारे में एक चीज़ नोट कर लीजिएगा आप लोग कि ये यूएन का सबसे महत्वपूर्ण संस्था है। कहाँ का? यूनाइटेड नेशन का। ठीक है। अच्छा, सुरक्षा परिषद शांति या फिर युद्ध के लिए जिम्मेवार होता है। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 15 पे चलते हैं दोस्तों। राज्यपाल पद पर नियुक्त के लिए अभ्यर्थी की आयु कितनी होनी चाहिए? एग्जैक्टली आंसर करेंगे C is the right answer, 35 year is the right answer. Note कर लीजिएगा यहाँ पे। और आपको बता दें कि भारत का नागरिक होना चाहिए राज्यपाल बनने के लिए, सबसे पहले 35 साल का उम्र होना चाहिए और किसी भी लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए उनको। ठीक है, तब आप राज्यपाल के लिए नियुक्ति कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं 16 पे। इस्लाम धर्म भारत में लेने का सर्वप्रथम श्रेय किसको गया? लाने का, एक्चुअली माफ करिएगा, लाने का है। तो इस्लाम धर्म भारत में लाने का सर्वप्रथम श्रेय गया है दोस्तों मोहम्मद बिन कासिम को। ठीक है, आंसर यहाँ पे डी कर लीजिएगा, is the right answer. Mohammad bin Qasim जो है ये 712 ईस्वी में सिंध पर विजय प्राप्त किए थे और इस्लाम धर्म के संस्थापक हजरत मोहम्मद थे, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं 17 पे दोस्तों। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रमुख सचिव के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया था? C is the right answer, PK Mishra. ये भी नोट कर सकते हैं, करंट के टॉपिक से जुड़ा हुआ है दोस्तों। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में भी, जल्दी से आंसर कर लीजिएगा। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रमुख सचिव के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया था? तो ये ध्यान रखेंगे, पीके मिश्रा। अगले सवाल पे चलते हैं 18 पे। दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 370 के किन खंडों को राष्ट्रपति ने अधिसूचना जारी कर खत्म कर दिया है? तो ये करेंट का क्वेश्चन है और 370 धारा से जुड़े हुए, और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो 3 तलाक से जुड़े हुए तथ्यों पे सवाल जरूर रहेंगे आपकी परीक्षाओं में, तो इस बात का ध्यान जरूर रखेंगे आप लोग। आंसर डी कर लेंगे दोस्तों, बी और सी दोनों ही, खंड 2 और खंड 3। जी हाँ, एक अधिसूचना जारी की गई है यहाँ पर जिसको अब समाप्त कर दिया गया था। सवाल नंबर चलते हैं 19 पे। जम्मू कश्मीर के पुनर्गठन कानून 2019 के तहत राज्य का नया स्वरूप क्या होगा? तो ये देखिए, ये भी वही सेम क्वेश्चन है वहीं से। तो जम्मू कश्मीर राज्य के दो हिस्सों में बंटकर ये दोनों ही केंद्र शासित बन गया है। जी हाँ, आंसर ए कर लेंगे यहाँ पे, is the right answer. और एक बना है जम्मू कश्मीर और एक बना है लद्दाख। विदेशी राजा जिसने समुद्रगुप्त ने से अनुरोध किया था कि उसे भारत में बौद्ध विहार बनने की अनुमति दी जाए, वह क्या था?
B is the right answer, B Meghvarman is the right answer. जी हाँ, आंसर क्या कर लेंगे, B is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 21 पे। अल्बर्ट आइंस्टीन कौन सा वाद्य यंत्र बजाने के लिए निपुण थे? ये सवाल पूछा गया है बीपीएससी में। तो सापेक्षता का देखिए, आपको बता दें कि यहाँ पर हम बात करें सापेक्षता का सिद्धांत देने वाले हैं आइंस्टीन यहाँ पर, और जो कि यहाँ पे वाद्य यंत्र बजाने के लिए ये निपुण हुआ करते थे। तो ये आप लोग आंसर क्या कर लेंगे, सी यहाँ पे आंसर कर लेंगे दोस्तों, 21 का राइट हो जाएगा, C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 22 पे, आप लोग भी सभी आंसर करेंगे। यहाँ पे जितने भी छात्र यहाँ पे जुड़े हुए हैं एक बार वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे ताकि ये सारी डिटेल जो है उन तक पहुँच सके। व्यास सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? जल्दी से आंसर कर लेंगे। 22 का एग्जैक्टली आंसर ए हो जाएगा दोस्तों, Chitra Mudgal is the right answer. Note कर लेंगे दोस्तों, व्यास सम्मान साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी आप नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 23 पे। निम्न में से कौन सी रबी फसल की नहीं है? नहीं बोल दिया गया है। 23 का आंसर क्या कर लेंगे, it's a, भिंडी जो है वो रबी फसलों में नहीं आती है, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer. रबी फसल अक्टूबर नवंबर के महीने में बोई जाती है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। सवाल पूछा गया है एग्जाम में आपके पुराने। तो आयुष मंत्रालय ने लोगों के योग केंद्र और प्रशिक्षकों का पता लगाने की मदद करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? बिल्कुल आंसर करेंगे Yog locator, B is the right answer. Note कर लेंगे दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं 25 पे। तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई को क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष is the right answer, D is the right answer. यह अच्छा, एक पार्सेक में 3.26 प्रकाश वर्ष होता है, ये आप कैलकुलेट जरूर कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 26 पे। अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 26 का आंसर करेंगे A 18th of July, A 18th of July. Note कर लेंगे दोस्तों, ये नेल्सन मंडेला दिवस मनाया जाता है प्रत्येक साल अंतर्राष्ट्रीय तौर पे। आंसर हम ए कर लेंगे। 15 जुलाई को विश्व कौशल दिवस, 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस, ये आप नोट कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर 27 पे चलते हैं। आम बजट 2019 में जनधन खाता धारक महिलाओं के लिए कितने रुपए ओवरड्राफ्ट की सुविधा देने का ऐलान किया गया है? आंसर कर लेंगे दोस्तों, it's a C 5000 rupees. जी हाँ, ओवरड्राफ्ट कर सकती हैं महिलाएं। सवाल नंबर 28 पे चलते हैं। कोयल किस राज्य की राजकीय पक्षी है? कोयल किस राज्य की राजकीय पक्षी है? जल्दी से आंसर करेंगे। C Jharkhand is the right answer. Note कर सकते हैं। और कोयल जो है अपने मधुर स्वर के लिए प्रसिद्ध है। कोकिला लता मंगेशकर को भारत में भी कहा जाता है कोकिल, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 29, यूके इंडिया अवार्ड 2019 के तहत global icon of the year रूप में किसे चुना गया है?
सवाल यहाँ इंपॉर्टेंट है, आंसर करेंगे A Kunal Nayyar is the right answer. Kunal Nayyar is the right answer. Kunal Nayyar is the right answer. Note कर लेंगे, आंसर ए हो जाएगा। और यह भारतीय अमेरिकन एक्टर हैं जिन्हें राजेश रामायण कुथरापल्ली की भूमिका निभाई थी, ये भी आप ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 30 पे चलते हैं। Lesson life taught me unlonely इनमें से किसकी आत्मकथा है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। लेसन लाइफ टॉट मी, जी हाँ दोस्तों, अनलोनली, ये है दोस्तों अनुपम खेर। जी हाँ, बॉलीवुड के एक एक्टर रह चुके हैं और अब ये बहुत कम फिल्में बनाते हैं क्योंकि ये अब रिटायरमेंट के दौर पे आ चुके हैं। सवाल नंबर 31, पृथ्वी अपने अक्ष पर परित 1 डिग्री देशांतर कितने समय घूमती है? 31 का आंसर सी कर लीजिएगा, 4 मिनट में। जी हाँ दोस्तों, C is the right answer. 1 degree देशांतर 4 minute के समय में घूमती है। सवाल नंबर चलते हैं 32 पे। आर्य शब्द शाब्दिक अर्थ क्या है? आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। 32 का आंसर डी कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन, ये नोट कर लीजिएगा यहाँ पे। सवाल नंबर 33, पंबन जो द्वीप स्थित है, पंबन जो द्वीप स्थित है, 33 का आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे ए। जी हाँ, भारत और श्रीलंका के बीच में, ये आप नोट कर लीजिएगा। पंबन जो है ये द्वीप कहाँ स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। A is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 34 पे। वह देश जो कि लैंड ऑफ कोऑपरेटिव के रूप में जाना जाता है, ये देश जो कि लैंड ऑफ कोऑपरेटिव के रूप में जाना जाता है। 34 का आंसर कीजिएगा Denmark is the right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों। अच्छा, लैंड ऑफ मिडनाइट के रूप में कौन सा देश जाना जाता है? Land of midnight sun Norway को कहते हैं, ये भी आप ध्यान रखेंगे, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है यह प्रश्न। सवाल नंबर 35 पे चलते हैं। मानचित्र पर सागर की लवणता को दर्शाया जाता है। 35 का आंसर कर लीजिएगा। मानचित्र पर सागर की लवणता को आइसोसोलाइन के द्वारा दर्शाया जाता है। तो आंसर हम बी करेंगे यहाँ पे, is the correct answer. Isocline जो होते हैं, ये अगर सी की बात करें यहाँ पे दोस्तों, ये चुंबकीय गति की समानता वाले स्थानों को मिलान करती है। और आइसो सोहेल जो है ना, ये डी वाला जो ऑप्शन है ये आप ध्यान कर लेंगे दोस्तों, ये सूर्य के ताप के समान अवधि वाले जितने स्थान हैं उनको मिलाने वाली रेखा को ये कहते हैं। तो ये ध्यान रखेंगे, आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। 36 पे चलते हैं। ब्रह्मा, विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति वाला प्रसिद्ध मंदिर किस शहर में है?
36 का आंसर कर लेंगे यहाँ पे दोस्तों, it's a B Suchindram, B Suchindram is the right answer, B Suchindram is the right answer. Note कर सकते हैं दोस्तों यहाँ से। रामेश्वरम में विवेकानंद का स्मारक है, ये आप लिख लीजिए। मदुरई में पांडव वंश की राजधानी बनाई गई। मदुरई में मीनाक्षी मंदिर है। मदुरई को उत्सवों का शहर कहा जाता है। ये सारी चीज़ें लिखिए जो अलग से तथ्य बताए जा रहे हैं यहाँ पे उसके बारे में। सवाल नंबर 37, गुड फ्राइडे किससे संबंधित है? गुड फ्राइडे संबंधित है दोस्तों ईसा मसीह की सूली से। जी हाँ दोस्तों, बी हम उत्तर कर लेंगे। ईसा मसीह को सूली पर रोमन गवर्नर पोर्टियस ने चढ़ाया था। ईसाई धर्म का पवित्र चिन्ह क्रॉस होता है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए सवाल नंबर 38 पे चलते हैं। उत्तर पश्चिम भारत में शरद ऋतु में वर्षा का कारण क्या है? आंसर कर लेंगे, it's a पश्चिमी अवदाब है। जी हाँ, ऋतु वर्षा में तमिलनाडु में मुख्यतः वर्षा ज़्यादा होती है, है ना। ऋतु वर्ष, शीत ऋतु मतलब कि ठंडी के समय में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। व्यापिक जो वहाँ की व्यापारिक पवनें हैं लोग लगभग 30 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के क्षेत्र पर उपोष्ण जो उच्च दाब के कटिबंधों के भूमध्य रेखाई निम्न वायु दाब को कहते हैं वहाँ पे। ये आप थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा। मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ कि जो व्यापारिक पवन होते हैं वो लगभग 30 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के क्षेत्रों का या उच्च वायुदाब के कटिबंधों से भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब कहे जाते हैं। ठीक है, आंसर कर लीजिएगा सवाल नंबर 39 का। दोस्तों किड्स राइट इंडेक्स 2019 में भारत की रैंकिंग क्या है? बिल्कुल 117वीं थी, ये आप लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आ सकता है एग्जाम में। C is the right answer. सवाल नंबर 40, सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों। जी हाँ, कुछ परियोजनाएं और उससे जुड़ी हुई नदियों के नाम मैं बताऊंगा, लेकिन अगर सबसे पहले सरदार सरोवर बांध की बात हुई तो नर्मदा नदी का नाम याद रख लीजिएगा, सी। अच्छा, माता टीला परियोजना, ये क्वेश्चन पूछा गया है, पूछा जा सकता है bihar daroga में भी। माता टीला परियोजना बेतवा नदी, भीमा परियोजना, भीमा परियोजना लिख लीजिए, भीमा परियोजना पवना नदी, दुलहस्ती परियोजना चिनाब नदी, वाणसागर सोन नदी। ठीक है, तो ये सारे तथ्य इंपॉर्टेंट थे यहाँ से। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।